और बड़ी खबर यह है कि Delhi हिंसा में jamia university के एक और छात्र की गिरफ्तारी हुई है। jamia university के छात्र Asif Iqbal Tanha की गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तारी करने के बाद आसिफ को इकतीस मई तक जेल भेज दिया गया। दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में Delhi के jamia nagar की हिंसा में शामिल था आसिफ। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य भी है। हिंसा में गिरफ्तार शर्जील, उमर खालिद, सफूर जरगर का करीबी भी है आसिफ। तो इकतीस मई तक इसे जेल भेज दिया गया है। ये एक बड़ी जानकारी। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन का ये सदस्य है। और आपको ये भी बता दें कि हिंसा में गिरफ्तार शर्जील इमाम, उमर खालिद, सफूर का करीबी है ये। जितेंद्र शर्मा मेरे सहयोगी ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, इस बारे में और डिटेल साझा करें।
देखिए प्रयोगी, Delhi पुलिस ने आसिफ तन्हा को गिरफ्तार किया है, जो Delhi में जो दंगे हुए थे दिसंबर में, जामिया में जो हिंसा हुई थी, इसके साथ ही साथ जो एंटी सी ए ए प्रोटेस्ट जो चल रहे थे और उसके अलावा Delhi के अलावा दूसरे हिस्सों में भी जो प्रोटेस्ट चल रहे थे, उन सबको लीड करना, उनको अच्छे से आगे से कन्वे करना, इन सब की जिम्मेदारी आसिफ तन्हा के ऊपर थी और दंगों के अंदर इसकी सक्रिय भूमिका रही थी। इसी को लेकर के Delhi पुलिस ने इसको दंगों के आरोप में गिरफ्तार किया है। और इसके साथ ही जो सबसे अहम बात है ये कि जो जो जामिया कोऑर्डिनेशन कमेटी है उसका ये एक्टिव मेंबर है।
जी
इसके अलावा उमर खालिद, सफूरा जागीर, मीनर मी, मीरन हैदर और ये जो तमाम जो लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं, हालांकि उमर खालिद से अभी पूछताछ नहीं की है Delhi पुलिस ने, लेकिन सफूरा और मीरन को Delhi पुलिस जो है गिरफ्तार कर चुकी है। इसके अलावा शर्जील इमाम को Delhi पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। इन सबको देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार किया गया है और इसके साथ ही आतंकवाद निरोधी कानून भी इनके ऊपर लगाया गया है।
ठीक है,
उन सब मामलों में भी उनको गिरफ्तार किया जा चुका है। तो उनके उनका ये बेहद करीबी था और उनके साथ लगातार एंटी सी ए प्रोटेस्ट को इसने कोऑर्डिनेट किया था, उसको लेकर के प्लानिंग बनाई थी, साथ ही हिंसा में शामिल रहा था।
ठीक
किस तरह से हिंसा की जानी है, किस तरह से मूवमेंट्स को आगे लेके जाना है एंटी सी ए की, उसमें इसकी एक्टिव पार्टिसिपेंट था ये।
जी ठीक है जितेंद्र, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सारी जानकारी साझा करने के लिए। एक ब्रेक ले रहे हैं छोटा सा, फौरन हाजिर होंगे।
No signal, no worry. Presenting Zee News app with live T V, latest updates and expert opinion available on Google Play and App Store. Download it now.